दोस्तों, आज किस क्लास में हम Delhi DElEd DIET JBT entrance exam के लिए सोशल साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चंस करने वाले हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों, सोशल साइंस से आपके 10 क्वेश्चंस हिस्ट्री, 10 क्वेश्चंस दोस्तों पॉलिटिकल साइंस एंड दोस्तों 10 क्वेश्चन ज्योग्राफी से पूछे जाएंगे। तो आज की इस क्लास में हम पॉलिटिकल साइंस के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक संविधान सभा से रिलेटेड 50 क्वेश्चंस आज के इस क्लास में हम करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है, 1922 ईस्वी में निम्नलिखित में से किसके द्वारा यह उद्गार व्यक्त किया गया कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों महात्मा गांधी जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, 1924 ईस्वी में किसके द्वारा ब्रिटिश सरकार से यह मांग की गई कि भारतीय संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन किया जाए? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों मोतीलाल नेहरू जी। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया, संविधान सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों एम एन राय द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, संविधान सभा को किसने मूर्त रूप प्रदान किया? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों जवाहरलाल नेहरू जी। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, कांग्रेस ने किस वर्ष किसी प्रकार के बाह्य हस्तक्षेप के बिना भारतीय जनता द्वारा संविधान के निर्माण की मांग को लेकर प्रस्ताव पारित किया था? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों 1942 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, 1938 में किस व्यक्ति ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग की थी? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सुभाष चंद्र बोस जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, वर्ष 1942 में किस योजना के तहत यह स्वीकार किया गया कि भारत में एक निर्वाचित संविधान सभा का गठन होगा जो युद्धोपरांत संविधान का निर्माण करेगी? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों क्रिप्स योजना, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, संविधान सभा के गठन की मांग सबसे पहले अठारह सौ पंचानवे में किसके द्वारा प्रस्तुत की गई? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों कैबिनेट मिशन प्लान 1946। नेक्स्ट क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई थी? ठीक है ना, तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार भारत की संविधान सभा गठित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, सन 1936 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा के गठन की मांग मतलब किस अधिवेशन में रखी गई थी? ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों फैजपुर।
नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा में कुल कितने सदस्य होते थे? ठीक है ना, पास्ट की बात की जा रही है, हो सकता है बदलाव में कुछ चेंजेस हो। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों तीन सौ नवासी। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, प्रस्तावित मूल संविधान में कुल सदस्यों का विभाजन किस प्रकार निश्चित हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों उपयुक्त सभी, ठीक ना, ये सभी आधार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए दो सौ बानवे सदस्यों का निर्वाचन होना था, इनमें से कांग्रेस के कितने प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आए थे? ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर होगा 208। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, पुनर्गठन के फलस्वरूप वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी रह गई थी? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों 299। संविधान सभा में देसी रियासतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे? तो इसका राइट आंसर होगा 70। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, पुनर्गठित संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों दो सौ उनतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत संविधान निर्मात्री परिषद में प्रत्येक प्रांत की आवंटित सदस्य संख्या निर्धारित करने के लिए एक प्रतिनिधि कितनी जनसंख्या के अनुपात में था? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों 10 लाख व्यक्ति के अनुपात में। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, संविधान सभा के सदस्यों को निम्न में से किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया था? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों प्रांतों की विधानसभा के सदस्य, ठीक ना। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे रिलेटेड और भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक ना, तो हम करेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, संविधान सभा में किस प्रांत का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक था? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों संयुक्त प्रांत, जिसे अब हम उत्तर प्रदेश के नाम से जानते हैं। संविधान सभा में किस देशी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों हैदराबाद। अगर आपने दोस्तों क्लास ट्वेल्थ का एक चैप्टर है पॉलिटिकल साइंस का, देसी रियासतों का विलय, इसमें दोस्तों आपने जरूर पढ़े होंगे हैदराबाद रियासत का विलय कैसे हुआ था और इसमें दोस्तों सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का क्या योगदान था, ठीक ना। आप सभी जानते हैं हैदराबाद के जो शासक थे उसे दोस्तों हम निजाम कहते थे, निजाम के नाम से जानते थे और भारत, वो भारत की रियासत में मिलना नहीं चाहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आप लोग दोस्तों किसके द्वारा जो है हैदराबाद जो रियासत है इसका भारत में विलय हुआ, ठीक है ना। क्या सर्वसम्मति से हुआ था या कोई कार्रवाई की गई थी, ठीक ना, इन दोनों में से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था, मतलब किस प्रांत से हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा पश्चिम बंगाल से।
नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, मुस्लिम लीग ने किस कारण संविधान सभा का बहिष्कार किया था? तो इसका रीजन है दोस्तों, मुस्लिम लीग जो है ना, ये मुसलमानों के लिए एक अलग संविधान सभा चाहता था, तो यही रीजन है कि उन्होंने संविधान सभा का बहिष्कार किया था। संविधान सभा का चुनाव में चुनाव निम्न में से किस आधार पर हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों वर्गीय मताधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संविधान सभा के सदस्य प्रतिनिधि थे। देखिए मतलब जो संविधान सभा के सदस्य थे ना, ये क्या जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होकर आए थे या अप्रत्यक्ष रूप से? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, ये जनता के द्वारा जो है ना अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होकर आए थे। अब मोस्टली स्टूडेंट क्या गलती करते हैं ना, उन्हें लगता है कि ये जो संविधान सभा के सदस्य थे ये जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होकर आए थे, यही गलती करते हैं। जबकि दोस्तों अभी हमने पढ़ा है, देखिए जो संविधान सभा के सदस्य थे ये दोस्तों प्रांतों के जो विधानसभा के सदस्य थे ना, इनके द्वारा निर्वाचित होकर आए थे, ठीक है ना। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन और इसमें स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, भारतीय संविधान निर्मात्री सभा, आगे का जो स्टेटमेंट है ये आपको बताना है कौन सा अप्रोप्रिएट है। तो ये दोस्तों प्रांतीय विधानसभाओं द्वारा प्रत्यक्ष रूप से आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली द्वारा चुनी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, भारतीय संविधान को किसने बनाया? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों संविधान सभा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संविधान सभा के लिए चुनाव कब संपन्न हुए? तो इसका राइट आंसर होगा 1946 में। भारतीय संविधान सभा की स्थापना कब हुई? दोस्तों भारतीय संविधान सभा की स्थापना 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो इसका राइट आंसर होगा सच्चिदानंद सिन्हा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, संविधान सभा का पहला सत्र कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा का पहला सत्र हुआ था, 9 दिसंबर 1946 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो इसका राइट आंसर दोस्तों आप में से मोस्टली स्टूडेंट जानते होंगे, सच्चिदानंद सिन्हा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो इसका राइट आंसर भी दोस्तों आप लोग जानते होंगे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, 11 दिसंबर 1946 को किसे संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था? तो वही होगा इसका right answer doctor Rajendra Prasad. Next question में पूछा गया है, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो इसका राइट आंसर होगा वेनेगल नरसिंह राव जी।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, संविधान सभा के चुने हुए स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो इसका राइट आंसर होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा का सदस्य नहीं था? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों H H Wegg. Next question करते हैं, संविधान सभा के विभिन्न पहलुओं के अध्ययन के लिए संविधान सभा ने कितनी समितियां नियुक्त की थी? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों तेरह समितियां। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, संविधान सभा के प्रारूप समिति की नियुक्ति कब की गई थी? तो इसका राइट आंसर होगा उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। क्वेश्चन नंबर 41 में पूछा गया है, भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? इसका भी राइट आंसर दोस्तों आप में से मोस्टली स्टूडेंट जानते होंगे, doctor B R Ambedkar ji. Next question में पूछा गया है, संविधान सभा के प्रारूप समिति में सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सात थी, ठीक है ना, सात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की प्रारूपण समिति के सदस्य नहीं थे? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों doctor Rajendra Prasad ji. Next question में पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन प्रारूप समिति का अध्यक्ष नहीं था? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों sorry Pandit Jawaharlal Nehru ji, option A, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? तो इसका राइट आंसर होगा भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, संविधान सभा में सभी निर्णय किस आधार पर लिए गए थे? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सहमति और समायोजन के आधार पर। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? तो संविधान सभा में दोस्तों उद्देश्य प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू जी ने प्रस्तुत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? काफी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, इसका राइट आंसर होगा पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, भारतीय संविधान को अपनाया गया किसके द्वारा अपनाया गया? तो भारतीय संविधान को दोस्तों संविधान सभा के द्वारा अपनाया गया, जिन्होंने बनाया था मिलकर। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, तो भारत को एक संविधान देने का प्रस्ताव संविधान सभा द्वारा मतलब कब पारित किया गया? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को।
नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, संविधान निर्मात्री सभा में राष्ट्रध्वज संबंधित तदर्थ समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका राइट आंसर होगा doctor Rajendra Prasad ji. Next question करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के प्रारूप को किस दिन स्वीकार किया गया था? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के प्रारूप को स्वीकार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, संविधान सभा अंतिम रूप से किस दिन आखिरी बार मिली? तो इसका राइट आंसर होगा 24 जनवरी 1950 को। अब आप में से दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट के मन में एक क्वेश्चन होगा कि आखिर संविधान सभा क्या है? तो संविधान सभा दोस्तों ऐसे लोगों का समूह था जिन्होंने दोस्तों मिलकर भारतीय संविधान का निर्माण किया था, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया, संविधान के कितने उपस्थित सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए थे? तो इसका राइट आंसर होगा दो सौ चौरासी। क्वेश्चन नंबर 57, संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थी? तो इसका राइट आंसर दोस्तों आप में से मोस्टली स्टूडेंट जानते होंगे, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे और दोस्तों आठ अनुसूचियां थी, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, तो संपूर्ण भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा था? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, दो वर्ष ग्यारह महीने आठ दिन। किस दिन से संविधान सभा का अंतरकालीन संसद के रूप में आविर्भाव हुआ? इसका राइट आंसर होगा 26 जनवरी 1950 से। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, जिस संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का अधिनियमन किया गया उसके सदस्य कौन थे? उसके सदस्य दोस्तों विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा नामित सदस्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, भारत के लिए संविधान सभा की रचना के लिए संविधान सभा का विचार निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों स्वराज पार्टी ने 1924 में। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, जवाहरलाल नेहरू ने भारत की संविधान सभा की किस बैठक में उद्देश्य प्रस्ताव रखा था? तो इसका राइट आंसर होगा तीसरी बैठक में। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही है? देखिए ऑप्शन ए स्टेटमेंट सही है, वर्ष 1946 में प्रांतीय सभाओं द्वारा भारत की संविधान सभा चुनी गई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? इसका राइट आंसर आप लोग जानते होंगे बी आर अंबेडकर जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, संविधान पांडुलेखन समिति का निम्नलिखित में से कौन सदस्य नहीं था? इसका राइट आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू जी। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, भारत का संविधान कब लागू हुआ था? 26 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय क्यों किया गया था? ठीक ना, क्या रीजन था? तो इसका रीजन ये है दोस्तों, कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। ठीक ना, यही रीजन है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, भारतीय संविधान सभा में महिलाओं की कुल संख्या कितनी थी? इसका राइट आंसर होगा पंद्रह थी। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, इनमें से किसने संविधान सभा में यह कहा था कि 26 जनवरी 1950 को भारत अंतर्विरोधों के जीवन काल में प्रविष्ट हो रहा है? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ आप लोग याद कर लीजिएगा। भारत के राष्ट्रीय चिन्ह को किस दिन अपनाया गया था? तो इसका राइट आंसर होगा 26 जनवरी 1950 को भारत के राष्ट्रीय चिन्ह को अपनाया गया था।